वो पहली बार जब उने ले हातों में हार जब उन चले हो गया ये दिल दीवापना उता है क्या क्या उने चाला तेरी आप में जब बसा के चला वे अच्ट्राइब उने में चालन और आज वन गाना सीखेंगे वह है वो टेक्निक भार जिली चुरू करते हैं चुरू करने चुरू करने से पहला आपना चालन से प्लिक्राइब कर देजिगा और बैले का दमाना बार पो लेगा ताक पर नोटिफिकेशन दिल दो लिखाई चलिए chords दिख लेते हैं, इस song में सिफ दो chords उज़ के मैंने, ठीक है? पेठा है A minor, A minor, and the second one is G major, ठीक है? तो ये दो chords उज़ दो हैं, फिर से देख लेते हैं, A minor, and the second one is G major, ठीक है? तो चलिए अब rhythm की तब चलते हैं, जो मैं उसमे rhythm यूज़ की वो कुछ इस तरीके से है, तो ये है down, up, down, up, down, up, down, up, down, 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 up, down, up here, से को अखेंगे अप्द होत्य जrats में उन्ला खरएंगें कि एक सब्सक्राथ करेकheen और घरेले स्ट्रोह इस भी सिर्थम को हैइं में आप खरस्टाउन सर्थम चेंज करें अप ट्रवी क्लेकर शेल ऑट वितन को क्ले तो एंसरे ताउन आट अप्दम है दाउन दाउन ठीक है अगर यह रिदम फोड़ी से तब लग रहे है तो उसका एक ऑप्शन यह भी है दाउन अप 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 अब अब दाउन थाउन अब अप ताउन ठीक है तो यह बहीं कर सकते हैं इस्वच्छ एकोंस और दाऊंच कर दो में स्लोडी ईंट बार पप अब टाम व्यूंद यह कि जाए कि आपके को समझ हैं कि अप्ट आपको रिदम समझ में आगे तो दोनों में साब कोई भी रिदम को प्ले कर सकते हैं ठीक है तो जो starting की जो line है उस पे आपको सिर्फ single single stroke मार रहे हैं ठीक है वो पहली बार जब हम मिले ठीक है इस तरीके सर वो पहली बार जब हम मिले जब हम चले तो यह A minor to G था दन G to A minor है ठीक है वो पहली बार जब हम मिले ठीक है अब जब हम मिले ठीक है अब यहां से रिदम शुदू होगी अब जो सेकंड लाइन इसकी वो भी सेम इनी है A minor to G then G to A minor फिर इसके बाद वापस पहली बार जब हम मिले ठीक है फिर G to A minor अधों में आख जदू चले है फिर A to G है अब यहां से G to A तो बहुत है प्यार क्या चला तो बहुत है तो बहुत है अब जो नेक्स पारग्राफ है उसमें भी सेम प्रग्रेशन है A minor to G then G to A minor फिक है यह पुरे गाले में ऐसे ही चलता रहेगा अब जो नेक्स लाय वह भी सेम रहेगी क्योंकि वो सेम सांड करेगी A to G A to G अब G to A minor फिक है अब G to A minor फिक है अब G to A minor फिक है अब इसके बद वापिस इंट्रो पे चलेंगे तो आई हो बादो समझ में आ गया हो तो इसमें याद करने जैसा कुछ नहीं है सिर्फ जो प्रोग्रेशन है उसको याद करना है उसको कैसे प्ले करना है स्विच आपको A minor to G करना है वह आसानी से हो जाएगा जो बिगनस हैं क्योंकि यह दोनों open chords है ठीक है बाकी थोड़ा सा वर्क आपको रिदम पे करना पड़ेगा तो आई हो इस सांग आप प्ले कर लेंगे या फिर मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं नावसे बाइ